ईश्वर का प्रेम, दया और अनुग्रह आप सबों को प्राप्त हो और ईश्वर का वाणी आपके जीवन में परिवर्तन लाए।
आज प्रभु यीशु ख्रीस्त के पुनरुत्थान का पास्का रविवार है। हालेलुया। आज हम यीशु के मृत्यु से पुनर्जीवित होने को याद करते हुए पास्का का पर्व मनाते हैं। पास्का का असली अर्थ यीशु के हमारे प्रति प्रेम के बारे में है। यह दावत जीवन के उस उद्देश्य और शांति के बारे में है जो वह हमें देता है। हालेलुया। आज के पाठों का सारांश। पहला पाठ, पेत्रुस यीशु के जीवन, मृत्यु और पुनरुत्थान के बारे में उपदेश देता है। दूसरा पाठ, मसीह द्वारा पुनर्जीवित किए जाने के बाद जो कुछ ऊपर है उसकी चिंता करो। सुसमाचार पाठ, मगदला की मरियम ने देखा कि यीशु के कब्र से बड़ा पत्थर हटा दिया गया है। प्रेरितों के कार्य से लिए गए पहले पाठ में पेत्रुस ने यीशु के जीवन, कार्य, मृत्यु और पुनरुत्थान के बारे में बड़े पैमाने पर लोगों को उपदेश देते हैं। उसने उन्हें यह साबित करने की कोशिश की कि यीशु ईश्वर थे और वह मृत्यु से जी उठे और जीवित हैं। वह हमारा स्वामी और हम सबका उद्धार करता है। दूसरे पाठ में संत पौलुस ने कोलोसे के लोगों से कहा कि यीशु मृतकों में से जी उठे और उन्होंने हमें भी जीवित किया और हमें नया जीवन दिया है। इसलिए हमें आध्यात्मिक चीज़ों की ओर ध्यान देना चाहिए, ना कि केवल सांसारिक चीज़ों की ओर। आज का सुसमाचार पाठ हमें बताता है कि खाली कब्र और दफन कपड़ों को देखने के बाद भी शिष्यों को पुनरुत्थान के बारे में समझ नहीं आया। निम्नलिखित परिच्छेद में मगदला की मरियम यीशु से मिली, लेकिन उसने उसे माली समझ लिया। आने वाले सप्ताहों में हमारी पूजा पद्धति से सुसमाचार का पाठ हमें दिखाएगा कि कैसे शिष्यों को यीशु के प्रकट होने के माध्यम से उसके पुनरुत्थान पर विश्वास हुआ।
हमारा विश्वास खाली कब्र के प्रति उनकी गवाही और यीशु के साथ उनके निरंतर संबंध पर आधारित है, उनके प्रकट होने में और पवित्र आत्मा के उनके उपहार में। हम प्रभु के पुनरुत्थान में दृढ़ता से विश्वास करेंगे और हमें आशा है कि वह हमें अंतिम दिन पुनर्जीवित करेंगे और हमें शाश्वत जीवन प्रदान करेंगे। हालेलुया। प्रार्थना। हे प्रभु यीशु ख्रीस्त, आपने कब्र और मृत्यु पर विजय प्राप्त की है और आपने हमारे लिए नया जीवन प्राप्त किया है। मुझे आपकी महिमा में देखने के लिए विश्वास की आंखें दीजिए। मुझे आपके करीब आने और आपके महान प्रेम और शक्ति का ज्ञान बढ़ाने में मदद करें। आमेन।